INDIA से NDA क्या लड़ेगा, चकनाचूर हो जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगा भाई, मिट्टी में मिलेगा। Indian National Democratic Inclusive Alliance बन गया। INDIA कभी हारा है? INDIA तो अंग्रेज को भगा दिया। राम मुद्दा से पेट नहीं भरेगा, बेरोजगारी दूर नहीं होगी, गरीबी दूर नहीं होगी। इस सब का जवाब देश की जनता इसको देने का काम करेगी। आ इनको भगाने के लिए बैठी हुई है इत्मीनान से कि आवेदा चौबीस तोरा हियाँ से भगेबो। अब तू बड़ी बोला बढ़िया से, लेकिन तू करा सब उल्टे काम। ये इतना बड़ा of the family, by the family, for the family जो कर रहे हैं, मणिपुर का जवाब का तक कहाँ नहीं दे रहे हैं? इन्हीं की सरकार न है। का हो गया, मुंह में चिप्पी सटल है। इनके जैसा भ्रष्ट कौन होगा? NDA के जैसा और मोदी जी के जैसा भ्रष्ट कौन है?
विपक्ष की उनतीस पार्टियों की बैठक बेंगलोर में हो रही है, अंतिम मुहूर्त दिया जा रहा है। उसी पे तंज करते हुए मोदी जी ने कहा है कि भ्रष्टाचारियों की बैठक है, परिवारवादियों की बैठक है, और उन्होंने एक शायराने अंदाज में शेर भी पढ़ा, by the people, for the people, of the people. इसी पे कमेंट लेंगे। हमारे साथ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं उदय नारायण चौधरी जी, आर जे डी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, पूर्व स्पीकर भी रहे हैं। साथ में अलायंस का नया नाम भी आ गया है, I N D I A, India, Indian National Democratic Inclusive Alliance. Sir, नया नाम, सबसे पहले नया नाम पे आपको शुभकामनाएं।
मैं सबसे पहले नीतीश कुमार जी को, लालू प्रसाद जी को और तेजस्वी प्रसाद को धन्यवाद देना चाहता हूं। धन्यवाद इसलिए दे रहा हूं कि इन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए, सेकुलरिज्म के को मजबूत करने के लिए उन्मादियों के खिलाफ और लोकतांत्रिक डेमोक्रेटिक सिस्टम को मजबूत करने के लिए जो पटने में पिछली मीटिंग बुलाई थी, जो पौधा लगाया था, वो पौधा थोड़ा बड़ा हुआ है और वो पौधा बड़ा होकर के बंगलोर में और थोड़ा बड़ा हुआ और मजबूत हुआ देश से। अब इससे तो बड़ा घबरा गए हैं बीजेपी के लोग, भारी चिंता में है, इसलिए हड़बड़ा के मीटिंग बुला रहे हैं। आप फिर अब मुंबई में जा रहे हैं ये लोग करने। <laughs> तो ये ये सब लोग एक एक करके किल ठोकते जा रहे हैं भाजपा के ताबूत में। अब अब भाजपा इससे घबराई हुई है, बहुत ज़बरदस्त घबरा गई है। देखिए ना कितना आनन फानन में आज ही के दिन मीटिंग बुलाया गया है।
अड़तीस पार्टियों।
<laughs> हाँ, जितना हो वो सब चुन चुन के कर रहा है ना। नंबर लेने से क्या फायदा? पहले तो उसको ख़त्म करने का बात की मोदी जी, और फिर उसको बुला रहे हैं, आओ आओ आओ, खुशामद कर रहे हैं उसको कि भाई ज्वाइन करो ज्वाइन करो, तुमको भी हम कुछ सीट दे देंगे, मंत्री बना देंगे, ये सब आरजू मिन्नत कर रहे हैं सबको।
नाम सर बड़ा यूनिक है, INDIA, बहुत सोच।
तो नाम जो है सो रख दिया इन लोगों ने सब मिल करके INDIA.
अब INDIA लड़ेगा NDA से।
हाँ हो गया ना INDIA, INDIA से NDA क्या लड़ेगा, चकनाचूर हो जाएगा, मिट्टी में मिल जाएगा भाई, मिट्टी में मिलेगा। Indian National Democratic Inclusive Alliance बन गया। INDIA कभी हारा है? INDIA तो अंग्रेज को भगा दिया, अंग्रेज को भगाने का काम किया साम्राज्यवादी। यही तो नौवे साल का साम्राज्यवादी है, इसको भगाने में कितना टाइम लगेगा? ये तो चौबीस में भगा देगा लोग इसको INDIA.
मोदी जी शायरी पढ़ रहे हैं कि आप लोग परिवारवादी हैं, भ्रष्टाचारी। उन्होंने एक शायरी पढ़ा, अब्राहम लिंकन का जो लोकतंत्र पे परिभाषा है, जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा, उस पे उन्होंने शब्दों में हेरफेर किया है। आप लोग of the family, by the family, for the family के लिए लड़ रहे हैं।
ये इतना बड़ा of the family, by the family, for the family जो कर रहे हैं, मणिपुर का जवाब का तक कहाँ नहीं दे रहे हैं? इन्हीं की सरकार न है। का हो गया, मुंह में चिप्पी सटल है। मणिपुर पर आज तक एक शब्द नहीं बोले। आज चल जाते हैं विदेश, आज लौटते हैं तो इस पर लाखों परिवार वहां परेशान परेशान है, कितने लोग, सैकड़ों लोग मारे गए हैं। यह है डेमोक्रेसी, यह है प्रधानमंत्री का काम। और भ्रष्टाचारी, इनके जैसा भ्रष्ट कौन होगा? NDA के जैसा और मोदी जी के जैसा भ्रष्ट कौन है? अभी कोई एग्जाम्पल नहीं। इनके साथ रहिए तो आप एकदम वॉशिंग मशीन से धुल करके बढ़िया निकल जाइएगा, इनके विरोध में रहिएगा तो भ्रष्ट हो जाइएगा। हेमंत विश्व शर्मा क्या था? बड़ा भ्रष्ट था पहले, लेकिन इनके यहाँ चल गया था, वॉशिंग मशीन से निकल के एकदम सफ़ेदी ला दिया, एकदम हो गया, और उसको मुख्यमंत्री भी इन लोगों ने मान लिया। अभी ना भोपाल में बोले थे छगन भुजबल का नाम लेकर के इन भ्रष्टियों को ठीक करेंगे, अजीत पवार को ठीक करेंगे। आज जब उनके पास चल गया तो वॉशिंग मशीन में धुल गया। ये पश्चिम बंगाल के मुकुल राय वगैरह उनके यहाँ चल गया तो वॉशिंग मशीन में धुल गया। तो जो इनके साथ अब अभी जो येदियुरप्पा कर्नाटक में क्या था, पहले बड़ा भ्रष्ट हो गया था, लेकिन इनके यहाँ चल गया तो फिर वॉशिंग मशीन में धुल के निकल के आ गया, बढ़िया हो गया। तो आप आप अगर करिए तो कुछ नहीं है, और वो भ्रष्ट है, है हमारे साथ रहेगा तो भ्रष्ट है, आपके साथ रहेगा तो वो वॉशिंग मशीन में धुल जाएगा।
उनका
भ्रष्टाचार का सिरमौर अगर कोई है तो पिछले नौ साल की हुकूमत मोदी जी के राज का हुकूमत है, जिसने देश को, आम देश की जनता को ठगने का काम किया। जितना लोन अब तक देश ने आज़ादी के बाद नहीं लिया है, उससे ज़्यादा कर्ज, दुगना कर्ज, उससे दुगना से भी ज़्यादा कर्ज इस नौ साल में इस मोदी सरकार ने लिया। और यहाँ के एक एक आदमी जो माँ के गर्भ से पैदा लेता है उसके ऊपर भी लगभग चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपया का कर्ज चढ़ जाता है। यह है इस देश की चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार कर्ज चढ़ता है। जो बच्चा माँ के गर्भ से आता है उसके ऊपर भी, चाहे किसी का बेटा हो, अंबानी के खानदान में पैदा लिया हो या गांव के दलित परिवार के, तो कर्ज में लादने का काम किसने किया? यह है भ्रष्ट। ये पैसा सब कहाँ गया? आ कर्जा लेकर के और चला गया अदानी के जेब में सीधा। ये क्या है? अपने साथियों को जो रोज दिन आप गरियाते हैं, गाली देते हैं, ये पाकिस्तान को बहुत कहते हैं, आपने साथी को ठीका दिलवाने के लिए ऑस्ट्रेलिया से सीधे चले गए नवाज शरीफ से मिलने के लिए। क्या ये बात सही है कि गलत है? बिना कार्यक्रम के आप गए कि नहीं गए? बताइए, इसका जवाब देना चाहिए आपको।
तो दोस्ती बढ़ाने गए थे
लेकिन आप दोस्ती बढ़ाने गए थे कि माल गिनवाने गए थे जिसमें इनकी हिस्सेदारी है? ये बात बताइए कि देश में सबसे ज़्यादा पूंजीपतियों के द्वारा इलेक्ट्रल बॉन्ड इनको मिला कि नहीं मिला? सबसे ज़्यादा नब्बे परसेंट इलेक्ट्रल बॉन्ड जो चुनाव लड़ने के लिए चंदा है इनको मिला।
एक गरीब के।
ये एक बात, पी एम केयर फंड में लूट हुआ कि नहीं लूट हुआ? इनको जवाब देना चाहिए। उसमें ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? क्यों नहीं इसका जवाब देते हैं आप? आप केवल बहलाते हैं। और हिंडनबर्ग का खुलासा जब हुआ आपके और अडानी के मित्रता का, जब केजरीवाल ने वहां आपको बताया कि आपने क्या क्या कहाँ कहाँ कितना पैसा लूटने का काम किया विधानसभा में, दिल्ली के विधानसभा में, जब राहुल जी ने इसके बारे में लोकसभा में कहा तो आप उनकी मेंबरी खत्म कर देते हैं। केजरीवाल के कद को छोटा करना चाहते हैं वहाँ के उपराज्यपाल के माध्यम से। याद रखिए, ये सब जनता हमारे और आपसे ज़्यादा इस देश की जनता पढ़ी लिखी और समझदार है। अनपढ़ हो सकती है इस देश की जनता, लेकिन बेवकूफ़ नहीं है। और आपके जो खूब लक्ष्यदार भाषण दे रहे हैं इसको समझती है। आपको अगले दो हज़ार चौबीस में इसका जनता जवाब देगी।
उनका तो सर क्रिस्टल क्लियर है कि हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, वो राम मंदिर बन के तैयार हो रहा, हो सकता है कि दिसंबर तक फर्स्ट फ्लोर बन के तैयार भी हो जाए। पाकिस्तान को घर में घुस के मारते हैं, राष्ट्रवाद उनका नारा है, जैसे राम उनका नारा है। चुनाव में यही चलेगा सर, सब टी वी अखबार यही चलाएगा। आपके मुद्दे कहाँ हैं?
टी टीवी अखबार चलाते रहे, राम मुद्दा से पेट नहीं भरेगा।
बेरोजगारी दूर नहीं होगी, गरीबी दूर नहीं होगी। इस सब का जवाब देश की जनता इसको देने का काम करेगी। आ इनको भगाने के लिए बैठी हुई है इत्मीनान से कि आवेदा चौबीस तोरा यहाँ से भगेबो। अब तू बड़ी बोला बढ़िया से, लेकिन तू करा सब उल्टे काम। हुँ? पाँच किलो अनाज दे के हमने के बुड़बक बनाबा हा, आ सब अपना दोस्त अदानी जी के खजन में खोल के दे दे हा, आ सब देश के बेच भी देला। बताइए, बाप रे बाप, ये बी एस एन एल के हजारों हजार कर्मचारियों को रातें रात बेच करके उसको बेरोजगार कर दिया, हजारों हजार कर्मचारी को बेरोजगार कर दिया। देश ये रेल को बेच दिया, एयरपोर्ट को बेच दिया, बी एस एन एल को बेच दिया, सेल को बेच दिया, गेल को बेच दिया, बेल को बेच दिया। देश की कितनी संपत्ति को इन्होंने बेचा अब तक, औने पौने के भाव में बेचा, जो फायदे में थी उसको ही बेचा, और बेच के फायदा किसको दिया? केवल एक अपने मित्र को दिया, अडानी समूह को और अंबानी समूह को देने का काम किया है। देश का भट्टा बिठा दिया है।
डिसइन्वेस्टमेंट किया सर, डिस डिसइन्वेस्टमेंट किया, इससे रोजगार प्राइवेट सेक्टर में बढ़ेगा।
हम्म डिसइन्वेस्टमेंट, कहाँ रोजगार मिला है? बढ़ रहा है रोजगार, सब बेरोजगार दौड़ रहा है। डिसइन्वेस्टमेंट किया है। नया नया शब्द निकालता है ये, नया नया बात सिखाता है। सिखाइए, समय पर आपको जवाब मिल जाएगा, चिंता न कीजिए।
आपके पास
INDIA जीतेगा, NDA हारेगा।
INDIA का चेहरा कौन होगा? दुल्हे नहीं है आपके पास।
तेरी के दुल्हा, शादी से पहले ही अब बच्चा के नाम क्या रखागा सो बोलते हैं आपको। वो तो जाके पूछ रहे थे कर्नाटक में भी कौन दुल्हा हो, मिल न गया दुल्हा है? आपकी दुल्हनिया को ठीक कर देगा हमारा दुल्हा, चिंता मत कीजिए, आने दीजिए।
चलिए, तो ये उदयनारायण चौधरी जी थे और जिस प्रकार से विपक्षी एकता की बड़ी बैठक कर्नाटक में चल रही है, बेंगलोर में चल रही है, उसको लेके मोदी जी का तीखा कमेंट था। उन्होंने डेमोक्रेटिक डेमोक्रेसी का जो परिभाषा अब्राहम लिंकन ने दिया था उसको उसमें शब्दों का हेर फेर करके तंज भी किया था कि ये जो ये जो गठबंधन या फिर विपक्षी पार्टियों की बैठक हो रही है ये अपने परिवार के लिए कर रहे हैं लोग, for the people, by the people, of the people के लिए बैठक है। और एक तंज और भी किया उसने कि भ्रष्टाचार यदि आप करते हैं और जितना लंबा भ्रष्टाचार करेंगे उतना अधिक सम्मान मिलेगा विपक्ष में आपको, यदि आप सजा याफ्ता हैं तो आपको विशेष चेयर मिलेगा। ये भी उनका तंज था। और मोदी जी भी आज बैठक कर रहे हैं अड़तीस पार्टियों को लेके, छोटी छोटी पार्टियों को लेके वो बैठक कर रहे हैं। चौबीस में क्या होगा, आप udaynarayanchudhari जी की बातों से कितने सहमत हैं और सहमत हैं, अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। Ravi Mehta, national Dastak, Patna.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।